हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल lets study India में। और आज हम लोग स्टार्ट करेंगे cyclicstructure of glucose और साथ में ही देखेंगे फ्रक्टोज के भी cyclicstructure को। और इसमें हम लोग हावर्थ प्रोजेक्शन फार्मूला क्या होता है यानी और पैरानोज स्ट्रक्चर क्या होता है, इन सभी की बात करेंगे। cyclicstructure से ही क्या होगा वो हमारा पैरानोज और हावर्थ प्रोजेक्शन जो फार्मूले बनेंगे ग्लूकोज के केस में और फ्रक्टोज के केस में फ्यूरानोज स्ट्रक्चर, और उसमें भी क्या करेंगे हम लोग हावर्थ प्रोजेक्शन वाले स्ट्रक्चर को देखेंगे। तो आइए बात करते हैं हम लोग cyclicstructure of glucose क्या होता है, यानी ये हमारा क्या होता है ग्लूकोज का एक स्टेबल स्ट्रक्चर होता है। ऐसे हम लोग अभी ओपन चेन स्ट्रक्चर बना रहे थे ग्लूकोज का और ओपन चेन स्ट्रक्चर के एविडेंस को देख रहे थे कि कहाँ पे OH ग्रुप है, कहाँ पे एल्डिहाइडिक ग्रुप प्रेजेंट है, कितने कार्बन है। तो इन सभी चीज़ों को वहाँ पे पढ़ रहे थे, उसी से क्या करे थे केमिकल रिएक्शन को भी हम लोग देख लिए थे। तो अब जब बात करेंगे जब इसके cyclicstructure की, तो cyclicstructure क्या होगा हमारा ओपन चेन स्ट्रक्चर के ही मॉडिफिकेशन से बनेगा। यानी हम लोग ओपन चेन रिएक्शन में ही, यानी ओपन चेन स्ट्रक्चर जो ग्लूकोज का हमारा होगा या फ्रक्टोज का होगा, उसमें क्या होंगे जो OH ग्रुप होगा और एल्डिहाइड ग्रुप होगा, उनके बीच क्या होंगे बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा, जिससे वो क्या होता है कहीं ना कहीं हमारा साइक्लिक फॉर्म कर लेता है। जैसा कि हम लोग एनोमेरिक कार्बन जब पढ़ रहे थे तो वहाँ पे मैंने बनाया था एक साइक्लिक टाइप का स्ट्रक्चर, जिसमें क्या था एक ऑक्सीजन क्या कर रहा था एल्डिहाइड से लेकर पांचवें कार्बन के बीच में एक बॉन्ड का फॉर्मेशन कर ले रहा था। अब उससे से हम लोग क्या करेंगे cyclicstructure यानी उसके रिंग स्ट्रक्चर को देखेंगे, यानी कैसे वो रिंग का फॉर्मेशन करेगा और वो एक हेक्सागोनल या पेंटागोनल क्या होता है रिंग बना लेता है ग्लूकोज या फ्रक्टोज, और वो क्या होगा हमारा बहुत ही स्टेबल फॉर्म होता है। यानी ग्लूकोज या फ्रक्टोज भी क्या होते हैं उस स्टेट में रहना पसंद करते हैं। तो इस चीज़ को आइए समझ लेते हैं पहले ही कि ये cyclicstructure बनाता क्यों है। तो यहाँ पे देखिए आप लोगों का दिया है इसके बारे में यहाँ पे कि जो हमारा जो dglucose है, बात करेंगे dglucose की, क्योंकि हम लोग पढ़ क्या रहे हैं जनरली जो भी हम लोग chemical reaction, physical property, chemical property जो भी चीज़ें देख रहे हैं वो सभी क्या है dglucose के बारे में है। यानी हम लोग बात किसकी कर रहे हैं dglucose की, एल ग्लूकोज हमें नहीं पढ़ना है, केवल उसको जानना है कि वो क्या है, इसका मिरर इमेज है, वहाँ पे क्या है OH ग्रुप राइट साइड में, इधर लेफ्ट साइड में। तो बस हमें क्या है डीएल को अलग अलग समझना है, वो डीएल नेमिंग था। लेकिन हम लोग जो भी ग्लूकोज पढ़ रहे हैं वो कौन सा है डी वाला, फ्रक्टोज भी पढ़ रहे हैं वो कौन सा है डी वाला फ्रक्टोज है। तो यहाँ देखिए बात करेंगे जब स्ट्रक्चर dglucose के बारे में, यानी उसके cyclicstructure की बात करते हैं तो हम लोग देखते हैं कि ग्लूकोज में क्या है पहला कार्बन पे एक एल्डिहाइडिक ग्रुप होता है। एल्डिहाइडिक ग्रुप का मतलब CHO group present होगा फर्स्ट कार्बन पे, और उसके बाद जितने भी कार्बन है सबके पास क्या है कहीं ना कहीं एक OH ग्रुप प्रेजेंट है। यानी ग्लूकोज के पास टोटल नंबर ऑफ कार्बन की अगर बात करें तो छह कार्बन प्रेजेंट है और छह कार्बन में जो पहला कार्बन है वो क्या है, एल्डिहाइडिक होता है। एल्डिहाइडिक कार्बन का मतलब उसके पास एक C H O group present होगा, यानी पहले कार्बन में क्या होता है, एक सी एच ओ ग्रुप होता है जिसे बोलते हैं हम लोग एल्डिहाइडिक ग्रुप। और उसके बाद जितने भी कार्बन होंगे सब पे क्या होगा, कहीं ना कहीं एक ओ एच ग्रुप प्रेजेंट होगा। यानी ग्लूकोज के पास छह कार्बन में पहला कार्बन कैसा है, एल्डिहाइड वाला, और बाकी जो पांच कार्बन है सब में क्या है, हाइड्रोक्सी ग्रुप लगा हुआ है, यानी ओ एच ग्रुप लगा हुआ है। और उसके बाद देखिए होता क्या है कि जो फिफ्थ वाला ओ एच ग्रुप का हाइड्रोजन है वो एल्डिहाइड के ऑक्सीजन के साथ क्या करता है, कंबाइंड करके एक और एल्कोहल ग्रुप का फॉर्मेशन कर लेता है। और जो कार्बन है वो क्या करेगा, ऑक्सीजन के साथ बना लेगा बॉन्ड, और बॉन्ड जो बनेगा वो कैसा हो जाएगा, वो सिक्स मेंबर रिंग का फॉर्मेशन करेगा। यानी जब बॉन्ड बन जाएगा तो वो क्या होगा, cyclicstructure बना लेता है। वो cyclicstructure में जितने भी मेंबर होंगे वो क्या होंगे, छः होंगे। छः मेंबर में क्या होगा, बाकी पांच मेंबर कार्बन के होंगे, एक मेंबर होगा ऑक्सीजन का। देखिए यहाँ पे क्या हो सकता है कि ओ एच ग्रुप तो सभी कार्बन पे लगे हुए हैं, पांचवें कार्बन से भी हाइड्रोजन लेके एल्डिहाइड रिएक्शन कर सकता था, लेकिन अगर पांच कार्बन से करेगा तो पांच वाला जो रिंग होगा वो क्या होगा, थोड़ा सा हमारा उसमें स्ट्रेन ज़्यादा होता है। जैसे अगर हम लोग कोई भी अगर साइक्लिक रिंग बनाते हैं तो जितने नंबर ऑफ कार्बन उसमें कम रहते हैं उसमें बॉन्ड स्ट्रेन ज़्यादा होगा। जितने ज़्यादा कार्बन होंगे उतना क्या होगा, वो आराम से बॉन्ड एंगल उसका बढ़ जाएगा। बॉन्ड एंगल बढ़ने से उसमें स्ट्रेन कम होता है, तो इसीलिए ग्लूकोज के मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि सिक्स मेंबर रिंग का फॉर्मेशन वो कर सकता है अधिक से अधिक। तो वो क्या करता है, छः member ring less bond strength के कारण वो क्या करता है, बनाता है। जब वो रिंग के फॉर्म में चला जाएगा तो वहाँ जो पहला कार्बन है उसके पास क्या होगा, एक हाइड्रोजन और एक OH ग्रुप प्रेजेंट हो जाएगा। हाइड्रोजन और OH ग्रुप को देखते हुए हम लोग क्या करेंगे, एनोमेरिक कार्बन की बात करेंगे, ठीक। यानी पहला कार्बन हमारा क्या होता है, एनोमेरिक कार्बन होता है। एक अल्फा बनेगा, एक क्या होगा, बीटा वाला dglucose बनेगा। अब उसके बाद अगर वो रोटेट कर गया पहला कार्बन, OH ग्रुप का रोटेशन अगर हो गया एच और OH ग्रुप का, तो उसके बाद क्या होंगे, दो एनोमर्स भी बन जाएंगे। दोनों क्या होते हैं, ग्लूकोज के, एक अल्फा dglucose और एक बीटा dglucose बनेगा। तो आइए इन सभी चीज़ों को हम लोग एक बार डायग्राम के थ्रू समझ लेते हैं, क्योंकि हमारा क्या है पूरा ये थियोरेटिकल चीज़ जो मैंने बोला है सारा यहाँ पे गिवन है। तो यहाँ पे देखिए जब मैं बनाऊंगा यहाँ पे open chain structure of D glucose, अगर ग्लूकोज के ओपन चेन स्ट्रक्चर को बनाया जाए तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि फर्स्ट कार्बन ये जो सी एच ओ वाला है इसको मैं इस तरह से लिख दे रहा हूँ डबल बॉन्ड रिप्रेजेंट करके, और बाकी जितने कार्बन है एक दो तीन चार पाँच और ये छठवां कार्बन जिसमें क्या होता है C H two O H होता है। तो ये मैंने बना दिया dglucose. और यहाँ पे क्या है, हाइड्रोजन इधर है ओ एच, फिर इधर एच, और इधर OH, फिर यहाँ पे OH ग्रुप क्या है, नीचे दोनों में प्रेजेंट है। तो ये बन गया हमारा dglucose। तो अब dglucose का स्ट्रक्चर इस तरह से देख लिए। अब देखिए होता क्या है, cyclicstructure की जब स्टार्टिंग करेंगे तो यहाँ से पहला कार्बन और ये दूसरा कार्बन हो गया, यानी carbon number one, carbon number two, three, four और फाइव। तो फिफ्थ कार्बन का जो हाइड्रोजन है वो क्या करता है, इस कार्बोनिल कार्बन के ऑक्सीजन के साथ कंबाइंड होके एल्कोहलिक ग्रुप का फॉर्मेशन करता है, यानी हाइड्रोक्सिल ग्रुप का फॉर्मेशन कर लेगा। क्योंकि हमें पता है कि जब सी डबल बॉन्ड वाला कार्बन है उसमें क्या है, एक सिग्मा बॉन्ड एक पाई बॉन्ड, तो ऑक्सीजन क्या है, कार्बन से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, तो क्या करेगा, पाई इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, जिसकी वजह से बॉन्ड क्या होता है, पोलर नेचर का हो जाता है। पोलर नेचर मतलब इस कार्बन पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, इस पे आ जाता है निगेटिव चार्ज, ये हो जाएगा पार्शियल निगेटिव, ये हो जाता है पार्शियली पॉजिटिव चार्ज। और ये बॉन्ड क्या होगा, इधर हमारा जब शिफ्ट होगा तो ऐसा होगा। अब इसके पास जो पांचवा हाइड्रोजन है, पांचवें कार्बन का, इस पे भी क्या है, प्लस और माइनस, एसिडिक नेचर का होगा, क्योंकि ऑक्सीजन के पास क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अपने तरफ खींचेगा, जिसकी वजह से ऑक्सीजन पे क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज बढ़ जाएगा। अब इस हाइड्रोजन को क्या करेगा, ये ऑक्सीजन अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेगा। जैसे ही इसको अट्रैक्ट करेगा तो यहाँ से क्या होगा, यहाँ से बन जाता है एक इस तरीके का OH बॉन्ड, और ये एज it is रहेगा, यहाँ कोई दिक्कत नहीं है। अब बचा ये ऑक्सीजन निगेटिव, ये कार्बन क्या है, पॉजिटिव। तो अब यही ऑक्सीजन क्या कर रहा है, इस कार्बन के साथ भी कंबाइंड हो जा रहा है, यानी ये ऑक्सीजन क्या करेगा, इस कार्बन के साथ ज्वाइन होके एक ऑक्सीजन कार्बन बॉन्ड का क्या करेगा, फॉर्मेशन कर देगा, जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, एसिटल, या हम लोग बोलेंगे एसिटल और हेमी एसिटल। इसकी बात मैं बताऊंगा अभी क्या होता है, एसिटल क्या है, हेमी एसिटल क्या है। तो यहाँ पे क्या है, एक ये हेमी एसिटल का फॉर्मेशन कर लेता है। तो अब देखिए यहाँ पे पहले ये ऑक्सीजन क्या किया, कंबाइंड हो गया इस कार्बन के साथ, तो ये कार्बन नंबर फाइव, ये सेकेंड, थर्ड और ये फोर्थ और ये फिफ्थ आ गया। इस कार्बन के बाद छठवां कार्बन में क्या लगा हुआ है, C H two O H. बाकी चीजें बस हमें क्या करनी है, वैसे ही उतार देनी है। तो ये बन गया हमारा, ठीक। अब इसमें देखिए हमें ध्यान क्या देना है कि जो पहला कार्बन है उस कार्बन में अगर OH ग्रुप राइट साइड में होगा, यानी इस तरफ, तो राइट साइड में अगर ये पहले कार्बन OH ग्रुप होगा तो इसे क्या बोलेंगे, अल्फा dglucose. ये क्या कहा जाएगा हमारा, अल्फा dglucose. और यही क्या होता है, अगर OH ग्रुप इधर कन्वर्ट चला गया तो उसे बोलेंगे बीटा dglucose। और ये जो कार्बन कहलाता है, इसी कार्बन को क्या बोलते हैं, एनोमेरिक एनोमेरिक कार्बन, ठीक। एनोमेरिक कार्बन का मतलब ये क्या है, इसमें OH ग्रुप इस साइड है, क्योंकि यही देखिए जो कार्बन हमारा क्या होता है चेंज हो जाता है, यानी ग्लूकोज के स्ट्रक्चर में अल्फा और बीटा जो नाम आ रहा है वो जिस कार्बन की वजह से आ रहा है उसी को बोलते हैं एनोमेरिक कार्बन। तो पहला कार्बन में ही रोटेशन दिख रहा है, इसी की वजह से हमारा नाम क्या है ग्लूकोज का चेंज हो रहा है कि एक अल्फा ग्लूकोज एक बीटा dglucose. तो अगर बीटा बनाना होगा तो यहाँ पे क्या करेंगे, इस कार्बन का जो OH ग्रुप है अगर इधर आ गया और ये हाइड्रोजन क्या है इस तरफ से, और बाकी चीजें बस वैसे ही हैं, एक दो तीन चार पांचवा और ये छठवां C H two O H, और ये तो इसके साथ क्या किया ऑक्सीजन बॉन्डेड है, और बाकी हाइड्रोजन यहाँ पे ये ओ एच हो गया, इसके बाद एक ओ एच इधर, इधर एच, फिर इधर ओ एच और इधर एच, तो ये क्या बन गया बीटा dglucose. तो ये बन गया हमारा क्या, एक अल्फा dglucose और एक बीटा dglucose. तो इसमें कार्बन का जो नंबर वाला फर्स्ट वाला कार्बन है, कार्बन नंबर वन, तो इसी में क्या है चेंजिंग देखने को मिल रहा है। इधर देखिए OH ग्रुप क्या है लेफ्ट साइड में, इधर OH क्या है राइट साइड में है, तो इसे बोलेंगे हम लोग बीटा dglucose, से बोलेंगे अल्फा dglucose. तो ये पहला कार्बन क्या होता है ग्लूकोज का एनोमेरिक कार्बन कहलाता है, यानी हम लोग बोलेंगे कि ये वाला कार्बन क्या है एनोमेरिक कार्बन, जो कि अल्फा और बीटा दोनों दूसरे क्या है आइसोमर है, आइसोमर है, लेकिन इसमें आ, एक हमारा क्या बन जाएगा, इस कार्बन को बोलेंगे एनोमेरिक कार्बन और इस पूरे स्ट्रक्चर को बोलेंगे आइसोमर, ठीक, एक दूसरे क्या है दोनों आइसोमर कहला जाएंगे। तो ये स्ट्रक्चर को बना लीजिए और फिर देखते हैं हम लोग इसके cyclicstructure को जो कि इसी से फॉर्म होगा। फिर देखिए यहाँ पे बात हुई इसी रिएक्शन की, तो यहाँ पे देखिए गिवन है कि जब हमारा सी फाइव का ऑक्सीजन क्या करता है एल्डिहाइड वाले ग्रुप के साथ बन के क्या बना रहा है OH ग्रुप का फॉर्मेशन कर रहा है, तो वहां पे हम लोग देख रहे हैं कि लेफ्ट साइड में OH है कि राइट साइड में, इसी से हमारा क्या हुआ नाम डिसाइड हुआ अल्फा और बीटा dglucose का। फिर बोल रहा है कि these are not enantiomer as not mirror image, अगर इसको हम लोग एक साथ रखेंगे आइसोमर तो देखिए दूसरे के हैं ही, क्योंकि नंबर ऑफ कार्बन सारे और सभी के सभी ग्रुप यहाँ पे सेम है, यानी मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम है, केवल स्ट्रक्चर डिफरेंट है, तो आइसोमर तो बोल सकते हैं। लेकिन अगर इसके बात करेंगे मिरर इमेज की, अगर यहाँ पे मिरर रख दिया जाए तो अल्फा वाले जैसा बीटा क्या होगा नहीं बनेगा, नहीं इसका ये मिरर इमेज नहीं है, न कि नहीं क्या है दूसरे पर ये सुपर इम्पोजिबल है, तो इसलिए हम लोग बोल सकते हैं कि ये दोनों एक दूसरे के इनेंसियोमर नहीं है, ठीक। तो ये चीज हमें ध्यान देना है। इनेंसियोमर का मतलब क्या होता है, जब एक दूसरे के कंपाउंड क्या हो एक दूसरे के मिरर इमेज बन जाते हैं तो वहां बोलते हैं हम लोग इनेंसियोमर। तो ये दोनों इनेंसियोमर नहीं होते हैं क्योंकि यहाँ पे कोई मिरर इमेज फॉर्म नहीं मिलेगा, यहाँ पे फॉर्म नहीं होगा, ठीक। इसे हम लोग डायास्टीरियोमर बोल सकते हैं क्योंकि यहाँ पे क्या है डिफरेंट, केवल एक ही कार्बन का है, ठीक।
फिर देखिए बात, यहाँ पे दिया भी गया है एनोमेरिक कार्बन के बारे में, ठीक। तो ये दोनों कार्बन क्या कहलाएंगे दूसरे के, इस, इस कार्बन को बोलेंगे एनोमेरिक कार्बन और ये दोनों कंपाउंड को बोलेंगे हम लोग एनोमर्स, ठीक। फिर देखिए गिवन आप लोगों का Haworth projection formula of glucose. तो अगर देखा जाए हावर्थ प्रोजेक्शन फार्मूला क्या होता है, देखिए अब यहीं से स्टार्ट होगा हमारा cyclicstructure. तो अभी तो मैंने क्या किया था, केवल और केवल OH ग्रुप का एल्डिहाइड ग्रुप के साथ एक रिएक्शन करा दिया था और वहां पे क्या थे, एक दू-, एक दूसरे के साथ दोनों कंबाइंड हो गए और एक हमारा cyclicstructure का फॉर्मेशन हो गया। अब जो एक्चुअल में देखिए इसका cyclicstructure होता है, अगर उसकी बात करेंगे तो वहाँ पे देखिए क्या था, हम लोग देख रहे थे जब cyclicstructure जब बना रहे थे ग्लूकोज का, तो वहाँ पे देखिए हमारा जो एल्डिहाइडिक ग्रुप था वो अल्कोहल के साथ क्या कर रहा था, एक अनस्टेबल कंपाउंड का फॉर्मेशन अभी कर रहा है। वो हमारा कोई एक्चुअल cyclicstructure नहीं है, वो क्या बताता है, केवल एनोमेरिक कार्बन के बारे में बता रहा था, ठीक। और वहीं से हमारा क्या होगा, अब इसी को हम लोग जब सिक्स मेंबर रिंग के फॉर्म बनाएंगे तब बोलेंगे क्या इसका ये cyclicstructure बन गया। तो वो क्या है, एक अनस्टेबल फॉर्म था, ये हमें ध्यान देके चलना है। उसमें देखिए फॉर्मेशन किसका हो रहा था, हेमी एसिटल का। तो हेमी एसिटल क्या होता है हमारा, हेमी एसिटल का मतलब क्या हो रहा है यहाँ पे, हेमी एसिटल बनने का मतलब जहां पे देखिए इस तरह का बॉन्ड अगर आ गया, ठीक है, सी ओ सी टाइप का बॉन्ड अगर कहीं भी दिख रहा है, ये कार्बन क्या होता है, कोई अल्किल ग्रुप का कार्बन हो सकता है। तो इस तरह का कहीं अगर बॉन्ड देखने को मिल गया तो उसे बोलते हैं हम लोग इंटरमॉलिक्यूलर हेमी एसिटल बॉन्ड, यानी हमारा क्या है, मॉलिक्यूल के अंदर ही हेमी एसिटल का फॉर्मेशन हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे दिया गया है intermolecular hemiacetal formation between the carbonyl group and one of the hydroxyl group, as a result the ring product is form the cyclic hemiacetal. तो वहां पे क्या है, एक साइक्लिक हेमी एसिटल का फॉर्मेशन हो गया। इसके बाद बेयर स्ट्रेन थ्योरी के अकॉर्डिंग मैंने बताया था कि सिक्स मेंबर रिंग जो होता है वो क्या होता है, उसमें स्ट्रेन कम होगा, फाइव वाले में स्ट्रेन ज्यादा है, इसीलिए क्या कर रहा है, ये सिक्स मेंबर का फॉर्मेशन करना चाह रहा है, और जिसकी वजह से हाइड्रोक्सिल ग्रुप और एल्डिहाइड ग्रुप के बीच में क्या हो रहा है, इस तरीके का सी ओ सी बॉन्ड फॉर्म हो रहा है। तो अगर मैं देखूं यहाँ पे कि हेमी एसिटल ग्रुप का अगर देखा जाए तो बॉन्ड के बारे में, तो ये देखिए पहले कार्बन पे क्या है, सी डबल बॉन्ड ओ था एच, और बाकी यहाँ पे जो पांच कार्बन थे इसको आइए इधर ड्रा कर लेते हैं। जो फाइव कार्बन हमारे हैं, जो कार्बन नंबर जो फिफ्थ था, यहाँ पे फर्स्ट कार्बन पे क्या है, C double bond O H, और एक दो तीन चार और ये पांचवा कार्बन, एक दो तीन चार पाँच छः, ये C H two O H हो गया। और ये जो फिफ्थ कार्बन का जो ओ एच है, तो जब ये क्या कर रहा है, हाइड्रोजन चला जा रहा है इस ऑक्सीजन के पास बॉन्ड बनाने के लिए, तो ये कुछ इस तरीके का क्या हो रहा है, ये बन जाएगा ओ एच ग्रुप और ये बन गया एच। तो ये वाला जो कार्बन है इस ऑक्सीजन के साथ क्या कर रहा है, इस तरह से एक बॉन्ड का फॉर्मेशन कर रहा है। उसी को क्या बोल रहे हैं हम लोग, सी ओ सी बॉन्ड। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार और पाँच। तो यहाँ क्या बन गया इस तरीके से, तो इसी को देखिए बोला जा रहा है सी ओ और सी बॉन्ड, ठीक। और यही हमारा क्या है, हेमी एसिटल का फॉर्मेशन कर रहा है। तो हेमी एसिटल का मतलब जब भी क्या हो इस तरह का कोई ग्रुप हमें दिख जाए, जैसे जब भी हमारा क्या हो ओ एक ओ एच हो, जिसे देखिए हेमी एसिटल का अगर मतलब समझेंगे, अगर किसी कार्बन से दो ओ आर ग्रुप लगे हैं तो उसे बोलते हैं हम लोग एसिटल। इसे क्या बोलेंगे, एसिटल। अगर किसी कार्बन से अगर एक ओ एच लगा हो और एक कहाँ लगा हो, एक लगा हो ओ आर ग्रुप, तब उसे बोलेंगे हेमी एसिटल। तो यहाँ पे देखिए अगर देखा जाए तो इस कार्बन से ओ एच ग्रुप तो लगा हुआ है, लेकिन ये जो कार्बन है वो कहाँ है, एक ऑक्सीजन और एक, यानी ये क्या है सी, और यानी इस कार्बन क्या है सी ओ सी, यानी यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं ये ओ एच ग्रुप हो गया, तो एक हमारा हाइड्रोक्सिल ग्रुप, ये तो हमारा पूरा एसिटल है। हेमी का मतलब क्या होता है हाफ, यानी आधा, यानी पूरा एसिटल नहीं है, ये क्या है आधा एसिटल है। तो यहाँ पे देखा गया कि एक ओ एच ग्रुप लगा है इस कार्बन से, लेकिन ये वाला जो कार्बन है ऑक्सीजन के साथ जुड़ा है, फिर क्या है एल्किल ग्रुप के साथ जुड़ा है। अगर मैं इस आर को हटा के लिख दूं कोई कार्बन वाला चेन, तो इस तरीके का दिख रहा है यहाँ पे। तो ऐसा ही फॉर्मेशन ही हो रहा है कि इस कार्बन क्या है ऑक्सीजन है, फिर क्या है, फिर कार्बन है, और वो कार्बन कहाँ का है, एल्काइल चेन का है। तो वही चीज़ है, कार्बन फिर ऑक्सीजन फिर एल्काइल चेन। यहाँ भी क्या है कार्बन ऑक्सीजन फिर एल्काइल चेन, और इस कार्बन से ओ एच ग्रुप भी लगा हुआ है। जब भी एक ओ एच ग्रुप हो और एक क्या हो ओ आर ग्रुप हो, तब बोलते हैं हम लोग कि हेमी एसिटल ये बना लिया। जब भी क्या हो दोनों ओ आर ग्रुप एक कार्बन से लगे हो तो बोलेंगे एसिटल ये बना लिया, ठीक है। तो ये हमें ध्यान देना है, जो कि हमारा क्या है एल्डिहाइड और कीटोन वाले चैप्टर में गिवन रहता है। ये सारी हेमी एसिटल क्या होता है, एसिटल क्या होता है। तो देखिए अब बात करेंगे हम लोग इसके हावर्थ प्रोजेक्शन वाले साइक्लिक फॉर्मूले के बारे में, यानी हमारा जो अनस्टेबल फॉर्म ये बन गया, अब इससे हम लोग सिक्स मेंबर रिंग का फॉर्मेशन कैसे करेंगे। तो आइए हम लोग पहले देख लेते हैं सिक्स मेंबर रिंग का ये फॉर्मेशन कैसे करता है। Haworth projection formula of glucose. तो देखिए जो ग्लूकोज का मैंने स्ट्रक्चर बनाया था वहां पे, अब उसमें एक बार मैं इसको ड्रा कर देता हूं फिर से। ये बन गया था कुछ इस तरीके का ओ एच ग्रुप, और यहाँ पे एच, एक दो तीन चार पाँच ठीक है, सिक्स कार्बन हमारे पास हो गए और ये ऑक्सीजन चला गया था इसके साथ कंबाइंड होने। अब यहाँ पे देखिए अगर रिंग की बात की जाए तो इस रिंग में कितने लोग हैं, एक दो तीन चार पाँच और छः। तो इस छः मॉलिक्यूल को यानी इस छः वाले रिंग को किस तरह से ड्रा करेंगे हावर्ड्स प्रोजेक्शन में, तो उन्होंने देखिए बताया था एक cyclicstructure बनाएंगे हम लोग। कैसे बनाना है हमें, तो इस कार्बन को लिखना है यहाँ पे, पहला कार्बन को लिखेंगे कहाँ पे, इस तरह से। फिर कार्बन के बाद क्या है, जो ऑक्सीजन है यहाँ पे लिखना है, फिर ये कार्बन, फिर यहाँ पे एक और कार्बन, फिर एक कार्बन इधर। इस तरीके से क्या करेंगे हम लोग, ऐसे बेंजीन बनाते हैं। उस बेंजीन में क्या करना है, केवल एक कार्बन को रिप्लेस करके हमें जोड़ देना है ऑक्सीजन एटम, और वो क्या होगा, सिंपली हमारा यहाँ फॉर्म हो जाएगा। तो कार्बन नंबर वन देखिए किसको हम लोग देंगे, यानी ये जो फर्स्ट कार्बन है, ये वाला कार्बन कौन सा यहाँ पे है, तो ये वाला हमारा कौन सा है, कार्बन नंबर वन। ये वाला कार्बन क्या है, सेकेंड, ये रहा थर्ड, ये रहा फोर्थ, ये फाइव और बाकी ऑक्सीजन। तो यहाँ पे मैं नंबरिंग कर देता हूँ, one two three four five और ये क्या हो गया, ऑक्सीजन। अब इधर हम लोग फंक्शनल ग्रुप को भी अटैच कर देते हैं इसके अगल बगल जो भी लगे हुए हैं। तो ये हमारा क्या बन गया, कंप्लीट स्ट्रक्चर बन गया dglucose का। और ये कौन सा अल्फा dglucose है। तो हमें देखिए ध्यान देना है यहाँ पे कि अब रिंग स्ट्रक्चर जब बना दिए तो ये क्या, ये इस तरीका, इस तरीके से नहीं है, कैसा है, ये प्लानर फॉर्म है। प्लानर का मतलब यहाँ पे जो भी रिंग में एलिमेंट उसके हैं ये कुछ इस तरीके से है, यानी जो भी कार्बन ऑक्सीजन दिख रहे हैं वो क्या करें, हेक्सागोनल रिंग बना रहे हैं इस तरीके से प्लेन पे। और प्लेन पे जब ये बना रहे हैं तो बाकी जो चीज़ें होंगी इसके अगल बगल जो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन लगे हुए हैं ये सभी किधर होंगे, प्लेन, प्लेन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होते हैं, यानी इस तरीके से क्या होंगे, एच और ओ एच जुड़े होंगे। अब हमें ध्यान देना है कि लेफ्ट वाले को हम लोग ऊपर रखें कि राइट वाले को ऊपर रखें, ठीक है। तो हमें ये ध्यान देके चलना है। तो देखिए हमें ध्यान देना है ये जो राइट साइड में जो भी फंक्शनल ग्रुप लगे हुए हैं वो कहाँ रहेंगे, बिलो रहेंगे। यानी हमें बस एक चीज ध्यान देना है, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ राइट बिलो। जब राइट वाला कहाँ हो जाएगा, नीचे हो जाएगा, नहीं प्लेन के नीचे हम लोग जो भी राइट साइड में लगा हुआ है ग्रुप उसको कहाँ लिखेंगे, नीचे की तरफ लिखेंगे। यानी जैसे यहाँ पे एच है, ओ एच है, तो एच को लिखेंगे ऊपर, ओ एच को लिखेंगे नीचे, क्योंकि ओ एच क्या है राइट साइड में, और जो लेफ्ट साइड में होगा वो ऊपर रहेगा। तो अगर मैं, अगर हम लोग ये चीज़ समझ गए हैं तो बाकी तो उसी का अपोजिट चलेगा। फिर देखिए यहाँ पे क्या है, राइट में एच है, ठीक, तो इसको फिर लिखेंगे यहाँ पे नीचे एच, ऊपर लिखेंगे ओ एच। फिर इधर राइट में क्या है, ओ एच है, तो इसको लिखेंगे नीचे, एच को लिखेंगे ऊपर। फिर उसके बाद देखिए ये वाला जो ग्रुप है, यहाँ पे हाइड्रोजन भी है, ये वाला जो ग्रुप है कहाँ है, बिलो है, तो इसको किधर लिखना है, इसको लिख देना है हमें ऊपर, ये हमेशा ऊपर ही रहेगा, ठीक। तो पहला कार्बन, कार्बन नंबर वन, तो यहाँ पे क्या था एच ओ एच, फिर दूसरे कार्बन में क्या है एच ओ एच, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा सेकेंड कार्बन तो ये था ना ओ एच, यहाँ पे है एच और इधर भी क्या है ओ एच। फिर थर्ड कार्बन पे नीचे हो जाएगा एच, ऊपर हो गया ओ एच, फिर कार्बन नंबर फोर्थ पे फिर नीचे हो गया ओ एच, ऊपर हो गया एच। अब कार्बन नंबर फिफ्थ पे जो एलिमेंट ये वाला है इसको हमेशा कहाँ लिखते हैं, ऊपर। जो बड़ा वाला ग्रुप दिख रहा है हमें सी एच टू ओ एच, ये हमेशा और हमेशा कहाँ रहेगा, ऊपर रहेगा। तो ये हमारा देखिए ओ एच ग्रुप इस साइड है तो इसे क्या बोलेंगे, अल्फा डी ग्लूकोज। तो ये वाला जो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर फॉर्म हुआ तो ये हमारा क्या बन गया, अल्फा डी ग्लूकोज। अब एक चीज हमें ध्यान देना है कि कार्बन को रिप्रेजेंट बार बार नहीं करना है रिंग स्ट्रक्चर में। तो जनरली हम लोग कैसे बनाएंगे रिंग स्ट्रक्चर को, केवल अब हमें पता चल गया किस तरीके से लिखना है हावर्थ प्रोजेक्शन फार्मूले को। तो अब हमें क्या करना है, केवल और केवल इसी तरीके से ड्रा करके छोड़ देना है। यहाँ पे पूरा कार्बन रिप्रेजेंट नहीं करना है, केवल ऑक्सीजन दिखाना है। तो इस तरह लिखेंगे एक, ठीक, यानी ये केवल इस तरह से हमें ड्रा कर देना है, कार्बन को रिप्रेजेंट यहाँ पे नहीं करना है। और सभी बॉन्ड को क्या करेंगे, इस तरीके से हम लोग ड्रा करके और अपने अकॉर्डिंग क्या करेंगे, बाकी ग्रुप को जोड़ देंगे। बस हमें ध्यान देना अल्फा वाला होगा तो इधर एच, इधर ओ एच, फिर उसके बाद यहाँ भी ओ एच एच, फिर यहाँ पे एच ओ एच, फिर ओ एच एच, यहाँ क्या हो जाएगा C H two O H और ये हो गया एच, इसका नाम हो जाएगा अल्फा डी ग्लूकोज। अगर बीटा बनाना हुआ तो बीटा में क्या होता है, केवल ओ एच ग्रुप इंटरचेंज हो गया। यहाँ पे फर्स्ट कार्बन जो न्यूमेरिक एनोमेरिक कार्बन है इसमें ओ एच चला गया इधर, ये चला गया उधर, तो बस क्या करेंगे तो यही वाला पलट जाएगा। तो अगर बीटा बनाना होगा इस स्ट्रक्चर में तो ये अल्फा बन गया। अगर मैं इसी को बीटा बना दूं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये चला जाएगा ओ एच इधर और यह चला जाएगा नीचे, तो ये क्या बन जाएगा, बीटा डी ग्लूकोज। ठीक, तो ये हमारे पास है हावर्थ प्रोजेक्शन फॉर्मूला। अब देखिए इसका जो नाम होगा, अब इसके नाम में भी थोड़ा चेंजिंग हम लोग कर देते हैं, यानी इसको हम लोग alpha D glucose beta D glucose के अलावा और भी क्या बोल सकते हैं। तो ये देखिए जो स्ट्रक्चर बन के आया है साइक्लिक वाला स्ट्रक्चर ग्लूकोज का, जो कि एक अनस्टेबल स्ट्रक्चर मैंने बनाया था हेमी एसिटल वाला, उसी से ये कन्वर्ट होके क्या हो गया, इस तरह से बन गया। अब बनने के बाद इसका जो स्ट्रक्चर है वो एक ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल, ठीक, पायरानोज के जैसा दिखता है। यानी पायरानोज में क्या होता है, एक ऑक्सीजन होते हैं और छह कार्बन होंगे, तो उसका स्ट्रक्चर क्या है, कहीं ना कहीं इसी तरह से दिख रहा है। अगर मैं पायरानोज बनाऊं तो पायरानोज का स्ट्रक्चर क्या होता है, कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है। ठीक, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, पायरान। ठीक, अब इस पायरान से, यानी ये देखिए पायरान की तरह स्ट्रक्चर इसका है, यानी यहाँ पे भी क्या है, एक दो तीन चार पाँच कार्बन एक ऑक्सीजन, यहाँ भी क्या है पांच कार्बन एक ऑक्सीजन, तो यह पायरान जैसा स्ट्रक्चर है। तो इसका और नाम क्या बोल सकते हैं हम लोग, तो यहाँ बोलेंगे एक और नाम इसे, अगर मैं इसका एक नाम और लिखना चाहूँ इस स्ट्रक्चर को देखते हुए, तो इसे हम लोग बोलते हैं, जैसे मान लीजिए बीटा लिखना लिखेंगे बीटा डी ग्लूको, यानी ओस को हटा के अब ओस कहाँ जोड़ेंगे, पायरान में ओस जोड़ेंगे, यानी ओस मतलब क्या होता है, शुगर होता है, तो ये एक तरह का शुगर है, तो लिखेंगे बीटा डी ग्लूको पायरानोज, पायरानोज, ये नाम बदल जाएगा इसका। इसे क्या बोलेंगे, अल्फा डी ग्लूकोपायरानोज। तो इस चीज को कर लीजिए नोट। और यही हमारा क्या है, हावर्थ प्रोजेक्शन फार्मूला, या इसका एक और नाम क्या है, पैरानोज स्ट्रक्चर भी इसे बोलते हैं। तो इस नाम को मैं लिख दे रहा हूं यहाँ पे, इसे हम लोग पैरानोज स्ट्रक्चर भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये हमारा पैरान जैसा कहीं ना कहीं क्या है, दिख रहा है। तो इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए ये तो हमारा ग्लूकोज हो गया, ठीक है। इसके पैरानोज स्ट्रक्चर को देख लिए, अल्फा डी ग्लूकोज कैसे बना, बीटा डी ग्लूकोज कैसे बना। तो यही हमें केवल है सिंपल सा, बस हमें क्या करना है, इसके cyclicstructure को समझना है, इसमें कहाँ पे हमारा ओ एच लगेगा, कहाँ पे एच लगेगा, और उसके नेमिंग को भी मैंने बता दिया। अब जब हम लोग ग्लूकोज जब पढ़ लिए हैं तो फ्रक्टोज में ज़्यादा दिक्कत आने वाला नहीं है, क्योंकि इसमें भी क्या है, केवल हमारा अगर हमें ओपन चेन स्ट्रक्चर पता है तो हम लोग क्या करेंगे, जैसा जैसा ग्लूकोज में मैंने किया था, ठीक है, राइट साइड वाले को बिलो लिखा था, लेफ्ट साइड वाले को ऊपर लिखा था, प्लेन जो रिंग था, तो वैसे ही क्या करना है, फ्रक्टोज में भी केवल बनाना है। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, इसमें फाइव मेंबर रिंग बनेंगे, छः मेंबर रिंग नहीं बनेंगे। तो पहले इसके हम लोग ओपन चेन स्ट्रक्चर को बनाते हैं, फिर हम लोग बनाएंगे cyclicstructure को। तो cyclic structure of fructose में पहले आइए देख लेते हैं फ्रक्टोज का जो ओपन चेन स्ट्रक्चर क्या था। तो ये हमारा इस तरह से था, C H two O H. इसके बाद यहाँ पे क्या है, एक कीटोनिक ग्रुप है, तो कीटोन ग्रुप कहाँ है, सेकेंड कार्बन पे, इसीलिए क्या हो रहा है, ये फाइव मेंबर रिंग का फॉर्मेशन कर रहा है। तो आ-, आगे बढ़ेंगे जब इसमें, तो उसके बाद सारा स्ट्रक्चर क्या है, ग्लूकोज जैसा ही दिखता है, यानी यहाँ पे ओ एच एच, फिर यहाँ पे क्या होगा ओ एच एच, फिर इधर भी ओ एच एच, और इधर हो जाएगा C H two O H. तो ये मैंने क्या बना दिया, डी फ्रक्टोज, ये बन गया डी फ्रक्टोज। तो अब देखिए डी फ्रक्टोज में जब हम लोग क्या करेंगे, cyclicstructure बनाने जाएंगे, तो वहां पे क्या था, जो फिफ्थ कार्बन था ग्लूकोज में, उसका जो ओ एच था वो फर्स्ट वाले एल्डिहाइड के साथ रिंग बना रहा था। यहाँ पे हमारा जो एल्डिहाइड ग्रुप तो नहीं है, लेकिन कीटोन ग्रुप है। कीटोन ग्रुप में भी जो कार्बन है वो कार्बोनिल कार्बन है। कार्बोनिल कार्बन पे क्या होता है, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन होता है। बॉन्ड नेचर क्या होगा, इसका भी पोलर होगा। अब ये क्या करेगा, लेस स्ट्रेन के कारण ये भी क्या होगा, फिफ्थ वाले कार्बन के ओ एच ग्रुप के साथ ही कंबाइंड हो गए, इसके साथ रिंग बनाने जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जब रिंग का फॉर्मेशन होगा तो ये जो ओ एच ग्रुप है और ये एल्डिहाइडिक ग्रुप, सॉरी ये क्या है, कार्बोनिल ग्रुप, तो इस इलेक्ट्रॉन खींचा माइनस प्लस और इस पे आ गया प्लस चार्ज माइनस चार्ज, तो ये क्या किया, इसको अट्रैक्ट कर लिया, ये कार्बन इस ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लेगा। तो यहाँ पे क्या आ गया, ये बन गया कुछ इस तरीके से, ये आ गया C H two ओ एच, इसे मैं इधर लिख दे रहा हूं। अब ये देखिए ऑक्सीजन क्या किया, हाइड्रोजन को कैरी कर लिया अपने तरफ, तो इस चीज को मैंने इधर लिख दे रहा हूं, इधर से कि ऑक्सीजन क्या किया, हाइड्रोजन ले लिया। अब इस वाले कार्बन पे जितने भी ग्रुप लगे हुए हैं इसको इस तरीके से लिख दिया, यानी इस चीज को क्या किया, इस तरह से लिख दिया, इस कार्बन ज्वाइन है, इसको मिल गया ओ एच ग्रुप। अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं कार्बन नंबर थ्री से, तो तीसरा कार्बन, चौथा कार्बन और पांचवा कार्बन। तो अब देखिए इस रिंग में ये ऑक्सीजन क्या किया, इसके साथ कंबाइंड होके फिर एक हेमी एसिटल का फॉर्मेशन कर रहा है। हेमी एसिटल इसलिए है क्योंकि कार्बन के पास ओ एच ग्रुप भी है और क्या है, ओ सी ओ आर ग्रुप भी है, यानी सी ओ एच सी ओ आर, यानी क्या, हेमी एसिटल। यहाँ भी हेमी एसिटल का फॉर्मेशन हो रहा है, लेकिन इस रिंग में कितने लोग हैं, एक दो तीन चार और पांच लोग केवल और केवल प्रेजेंट हैं। और बाकी चीजों को एज इट इज यहाँ पे केवल इस तरीके से लिख देना है। तो ये हो गया एच ओ एच, फिर यहाँ हो गया एच और ये क्या हो गया C H two O H. अब हमें ध्यान देना है ओ एच ग्रुप किधर है, राइट साइड में, जैसा ग्लूकोज में था तो इसे बोलेंगे अल्फा डी फ्रक्टोज। तो ये कौन सा वाला फ्रक्टोज है, तो ये बन गया हमारा अल्फा डी फ्रक्टोज। ऐसे ही केवल इसको कन्वर्ट कर दिया जाए इस साइड में तो क्या बन जाएगा, बीटा डी वाला फ्रक्टोज। यानी ओ एच ग्रुप कहाँ चला जाएगा, लेफ्ट साइड, और बाकी जो C H two O H वाले ग्रुप है वो राइट साइड में, और तो इसे बोल देंगे हम लोग बीटा डी फ्रक्टोज। ये ऑक्सीजन क्या हुआ, कंबाइंड हो गया इस कार्बन के साथ, ये बन गया C H two O H. इधर क्या है, इधर है ओ एच एच, इधर ओ एच एच, ठीक, इधर एच। तो ये क्या बन गया हमारा बीटा डी फ्रक्टोज। तो ये हमारे पास देखिए मिल गया alpha D fructose, beta D fructose. First carbon में कन्वर्जन हो रहा है, चेंजिंग आ रही है, तो पहला कार्बन क्या कहलाता है, एनोमेरिक कार्बन। तो एनोमेरिक कार्बन कहला गया, यानी फर्स्ट कार्बन क्या है, एनोमेरिक कार्बन। जैसा कि ग्लूकोज में था, वहां पे क्या था, फर्स्ट कार्बन एनोमेरिक था, यहाँ पे कार्बन कौन सा है, फर्स्ट नहीं। देखिए अगर इस यहाँ से नंबरिंग स्टार्ट होगा तो पहले पे क्या रहा, कार्बन नंबर टू, पहला, दूसरा और ये तीसरा, चौथा, पांचवा और छठवां। तो ये सेकंड कार्बन पे क्या है, इधर ओ एच लगा है, इधर सी एच टू ओ एच लगा हुआ है, तो उसमें एनोमेरिक कार्बन कौन सा है, ये वाला हमें ध्यान देना है, कार्बन नंबर टू। और ये दोनों क्या कहलाएंगे, अल्फा और बीटा दूसरे के एनोमर्स कहलाते हैं। अब इसके हम लोग हावर्ड्स प्रोजेक्शन स्ट्रक्चर को आइए देख लेते हैं, तो किस तरीके से बनाएंगे। तो पहले हमें करना क्या है, यहाँ पे फाइव मेंबर रिंग का फॉर्मेशन करना है। तो इस चीज़ को पहले नोट करते हैं और आगे बढ़ते हैं इसके रिंग स्ट्रक्चर पे।
तो यहाँ देख देखेंगे ग्लूकोज फ्रक्टोज के हावर्थ प्रोजेक्शन फार्मूले को। तो देखिए यहाँ पर गिवन है कि fructose exist a five member ring between C2 and C5, क्योंकि C2 carbon, देखिए रिंग का जब भी फॉर्मेशन होगा तो वो कहाँ होगा, एनोमेरिक कार्बन से लेकर पांचवें कार्बन के बीच में ही होगा। तो ग्लूकोज का एनोमेरिक कार्बन तो कार्बन नंबर वन था, तो उसमें C1 C5 के बीच सिक्स मेंबर रिंग का फॉर्मेशन हुआ था। यहाँ पे एनोमेरिक कार्बन क्या है, टू है, तो यहाँ पे क्या होगा, C2 और C5 के बीच में रिंग का फॉर्मेशन होगा। और उसके बाद क्या बनेगा हमारा, फ्यूरानोज स्ट्रक्चर बनेगा। जैसे वहां पे क्या था, पैरानोज स्ट्रक्चर, इसमें क्या बनेगा, फ्यूरानोज स्ट्रक्चर। फ्यूरानोज क्यों बोल रहा है, क्योंकि ये भी क्या होता है, एक ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल जिसका नाम क्या होता है, फ्यूरान। तो ये वो क्या था, पैरान जैसा, तो ये क्या होगा, फ्यूरान के जैसा होगा। तो देखिए फ्यूरान कैसा होता है, तो अगर मैं फ्यूरान यहाँ बनाऊँ तो उसमें एक ऑक्सीजन, बाकी पांच कार्बन होते हैं, और यहाँ पे क्या होगा, डबल बॉन्ड होगा, इसे बोलते हैं फ्यूरान। तो कहीं ना कहीं जो फ्रक्टोज का cyclicstructure होगा वो फ्यूरान के जैसा बनेगा। तो आइए इसको ड्रा कर देते हैं। तो पहले मैं यहाँ पे कोई एक स्ट्रक्चर बना लेता हूँ फ्रक्टोज का। इधर हो गया OH ग्रुप, इधर हो गए CH2OH, एक दो तीन और एक चार, ये हो गया इस तरह से बॉन्ड, ये चले जाएंगे साइक्लिक्स में। ये हो गया हमारा CH2OH, carbon number third पे इधर OH होता है, इधर H, फिर यहाँ पे OH, इधर H। तो ये हमारा बन गया अल्फा डी फ्रक्टोज। तो अब इसके सब जब रिंग बनाने चलेंगे तो देखिए यहाँ पे क्या है, कार्बन नंबर सेकंड रिंग में पार्टिसिपेट करेगा, वन हमारा पार्टिसिपेट नहीं कर पाता, तो कार्बन नंबर वन ये हो गया, टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। तो second carbon, third carbon, fourth carbon और फाइव कार्बन। तो इस तरह के देखिए यहाँ पे हमें बनाना है। तो ऑक्सीजन को मैंने यहाँ लिख दे रहा हूँ, और ये हमारे पास क्या है, पांच कार्बन हो गए हैं। इसको और थोड़ा बड़ा बनाते हैं, ठीक। तो इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे, फ्यूरानोज स्ट्रक्चर बनाएंगे। अब यहाँ पे देखिए कार्बन नंबर टू की बात करें तो इसे मानेंगे कार्बन नंबर टू, ये हो गया थ्री, ये हो गया फोर, ये हो गया फाइव, और इसी पे क्या लगा हुआ है हमारा सिक्स वाला भी क्या है, ये फंक्शनल ग्रुप की तरह हमारा ऊपर नीचे लगा रहेगा। तो यहाँ पे देखिए बात करते हैं नंबरिंग की, तो कार्बन नंबर वन ये वाला, यानी वन वाला कार्बन ये है, यानी इस कार्बन की बात कर रहे हैं, ठीक। ये कुछ इस तरीके का है हमारा। ये कार्बन नंबर वन कहाँ चला गया, यहाँ पे चला जाएगा। टू वाला रिंग में आ रहा है तो यहाँ से स्टार्ट करें, देखिए टू थ्री फोर और ये फाइव। तो कार्बन नंबर वन कहाँ चला गया, यहाँ पे। तो इसको लिखेंगे हमेशा ऊपर, तो ये हमें ध्यान देना है, ये कहाँ चला जाएगा, C H two O H, bonded carbon है हमारा। अब इसके बाद ओ एच ग्रुप मैंने बोला था राइट साइड वाला कहाँ जाता है, बिलो, तो राइट में ओ एच है तो ये कहाँ दिखेंगे इसको, नीचे। अब इसमें देखिए राइट में एच है तो ये हमारा चला जाएगा नीचे और ओ एच ग्रुप चला गया ऊपर।
फिर इसके बाद इधर आएंगे, फिर राइट में OH है तो नीचे चला जाएगा, एच चला जाएगा ऊपर। फिर उसके बाद कार्बन नंबर फाइव में एच है, इसको हमेशा कहाँ लिखते हैं, इसको हमेशा ऊपर ही लिखते हैं, इसको नीचे कभी नहीं लिखते हैं। जो ये हमारा सी एच टू ग्रुप है, चाहे ग्लूकोज हो चाहे फ्रक्टोज हो, ये हमेशा कहाँ रहेगा, ऊपर ही रहेगा। तो ये क्या बन गया, अल्फा डी वाला फ्रक्टोज, इसका नाम हो जाएगा अल्फा डी फ्रक्टोज। और अब हमें केवल बनाना होगा बीटा डी फ्रक्टोज, तो बस क्या करना है, सेकेंड कार्बन का रोटेशन करा देना है और उसमें कुछ नहीं करना है, क्योंकि बीटा में क्या होता है, OH चला जाएगा इधर और सी एच टू ओ एच चला जाएगा राइट साइड में। तो केवल और केवल क्या करना है, हमें सेकेंड कार्बन में रोटेशन करा के देख लेना है, बन जाएगा हमारा बीटा डी फ्रक्टोज। तो यहाँ पे देख लेते हैं इसको भी, जैसा ग्लूकोज में किया था तो इस तरीके का ये क्या होगा, बीटा डी फ्रक्टोज हमारा बन जाएगा। तो ये हमारा कहाँ चला गया, OH चला गया ऊपर, ये आ गया सी एच टू ओ एच। उसके बाद सभी चीज़ें एज it is, यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना है, इन सभी को केवल क्या करना है, हमें उतार देना है, ठीक। तो ये बन गया हमारा बीटा डी फ्रक्टोज और इसको कर लीजिए नोट। तो ये हमारा हो गया cyclic structure beta D fructose और अल्फा डी फ्रक्टोज का। अगर इसके एक और नाम की बात किया, ऐसा मैंने वहां पर लिखा था alpha D glucopyranose, beta D glucopyranose, तो इसमें स्ट्रक्चर को क्या लिखेंगे, तो यहाँ से हम लोग पता कर सकते हैं पहले से, ये फ्यूरान जैसा है तो इसके स्ट्रक्चर का एक और नाम क्या बन जाएगा, इसके स्ट्रक्चर का एक और नाम बन जाएगा हमारा अल्फा डी, इसको अलग से लिखते हैं, इसका एक और नाम बन के आएगा हमारा अल्फा डी फ्रक्टो, ठीक, फ्यूरानोज, फ्यूरानोज, और इसे क्या बोलेंगे, बीटा डी फ्रक्टो फ्यूरानोज। तो इस नाम से हम लोग पता कर लेते हैं ये क्या है, फ्यूरानोज स्ट्रक्चर है, और ग्लूकोज में क्या था, पैरानोज स्ट्रक्चर वो था। तो ये हमारा बन गया अल्फा डी और बीटा डी फ्रक्टोज। तो देखिए ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों के केस में हम लोगों ने इसके cyclicstructure को देख लिया। अब हम लोग बात करेंगे आगे और सारे सैकराइड्स के बारे में। अभी हम लोग क्या कर रहे थे, मोनोसैकराइड पढ़ रहे थे। तो अभी तक क्या चल रहा था, मोनोसैकराइड ही चल रहा था, जिसमें हम लोगों ने ग्लूकोज पूरा पढ़ लिया और फ्रक्टोज पूरा पढ़ लिया। इसमें हम लोग कन्वर्जन देखेंगे, कुछ रिएक्शन है जिसमें क्या है, ग्लूकोज से फ्रक्टोज में, फ्रक्टोज से ग्लूकोज में कैसे जाना है, कन्वर्जन हो गया। बाकी भी हमारे पास क्या है, और भी डाइसैकराइड, ओलिगोसैकराइड्स जितने भी हमें पढ़ने हैं उन सभी को हम लोग आगे देखेंगे। तो इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, पढ़ाई जारी रखिए। Thank you.